आज मैं ये नोकरी छोड़ रहा हूँ, मैं कंडिशनरी रिजैन दे रहा हूँ और मेरा मानसिक संतूलन इतना बिगड़ चुका है कितना बिगड़ चुका है मैं इतना नहीं हूँ क्या अरे मैं भी किसी का बच्चा हूँ, किसी का बाप हूँ मैं भी टीम बोलता है कि 307 section लगाईए मैं बोलता हूं कि 307 हमारे बस में नहीं है हम 307 नहीं लगा सकते पर मुझे एक बात समझ नहीं है कि इस case में इस case में ऐसा क्या pressure है ऐसा क्या है कि जो हमारे मेरे अला दिकारी भी जो है वो कानून को कानून की धजियां उड़ा रहे हैं कि आज मुझे अपनी ओकात आज इस पुलिस डिपार्डमेंट में constable head constable कि इनकी ओकात का पता लगा कि इनकी ओकात एक बड़े अफसर के सामने कुछ भी नहीं है कि मैं head constable जस्वीर पुलिस थाना काड़ाम कि मोंटसाइब रहने वाड़ा हूं कि मैं कि पुलिस विवाग में मुझे आठ सथरा सोड़ा सत्रा साल हो चुके हैं मैं जो है काड़ाम में भी तेड़ साल से पोस्टीड हूं अभी चार दीन पहले एक एफ़ायार हुई थी उस application के मुताबिक उस जो भी investigation के मुताबिक जो सेक्सन बनती थी उसमें बदमा हुआ है उसकी investigation चली है और इसमें जो सेक्सने थी वो एक प्रण्तु मेरे उसके बाद जो है मुझे पिछले कल मेरे एस साथ इस अभी चल रही है जैसा भी होगा ठीक है विक्टिम बोलता है कि 307 सेक्चन लगाई मैं बोलता हूं कि 307 हमारे बस में नहीं है हम 307 नहीं लगा सकते 307 नहीं लगा सकते हूं वो एक डॉक्टर के उपर डिपेंड करता है सिंपल चोटे हैं 307 के लिए मेरे को प्रेसर बनाया जा रहा है उन्हें बोले चलो ठीक है जैसा एल्स पर लो होता है वैसा कीजिए आज सुबह भी मैंने जो विक्टिम है उसको बुलाया था कि जो एक्यूजड है वो दो दिन से यहीं है थाने पर बैठे हैं बचारे उनके लिए कि इनको सिनाखत कराना है एक जो भी होता है भी उनको पहचान करानी है मैंने विक्टिम को सुबह फोन किया कि आप आईए उसके फादर को चाचा जी को तेजबीर को तीन चार फोन किये मेरी कॉल डिटेल भी चेक कि जा सकती है प्रंतु वो लोग नहीं आए फिर आए जब आए तो बोलते हैं कि आप इसमें ये सेक्शन लगाईए आप इसमें 50 अच Kingdom Ск autopetzen मेरे अधाने ने然後 कि इसने बोला है वो बोलता है कि हम आप को कॉपरेट्बर करेंगे हम नहीं करते हैं और हम कंप्लेट्य करते हैं पिछले दो दिन से महें कंप्लेंट्स कर रहे हैं क güver error आज और फीर से मेरीха म कीए मिरे अधिकारियों को मुझे फॉन आता हैober स 1 मैं तुरंत रात को मैंने ड्यूटी की है, दिन में मैं सुबह से काम कर रहा था, खाना निखाना, खाने की त्यारी में था, आदे घंटे में आना है बोले, आदे घंटे में काडाम से मैं दोड भाग करके पतनी कैसे पोंचा हूं, जाए बीच में मेरा एक्सिडेंट भी हो सक हमेशा ही उनकी तारीफ है, पीट भीचे तारीफ है, पहले भी है और आज भी है, पर मुझे एक बात समझ नहीं आए कि इस केस में, इस केस में ऐसा क्या प्रेशर है, ऐसा क्या है कि जो हमारे मेरे अला दिकारी भी, जो है वो कानून की धजियां उड़ा रहे हैं, बताएं मार पीट होई है, उसके मताविक सेक्स नलगी है, 307 कहां से लगाओंगा है, विक्टिम बोलता है कि मरतर की धारा लगा दो, 302 मरा नहीं, 302 कहां से लगाओंगा, क्या यह, मैं, पूरी पब्लिक से, क्या पूरे भारत से, हर से मेरी एक वो है, तो बुजारी, क्या यह दार देनको अन्दर कैसे डाल दें किसक पैस्टे में डाल दें कैसे कर दों उनको मैं कैमरे लगे हैं हाव लात में कैशे मैं उसको अंदर नहीं सुनी गई मैं बार बार फिर भी इसी वीडियों बोला हूं कि मुझे विक्टिम पाइटी बिल्कुल भी कोप्रेट नहीं कर रही मुझे धंकियां दे रही है और इस बात को पूरे थाने को पता है मैं बोलता हूं अरक्षी असोग कुमार उसके सामने की बात है एसा इस उसके बोलने से कुछ भी करेंगे कुछ भी मैं मैं समयके में का जुवान हूं और मैं छोटा हूं मैं मानता हूं यह मेरे जो है मेरा धुर्बाग्या है क्यों को छोटा सा मुलाजी मूँ पर मेरा पक्स भी तो सुन लो मेरे साब बोलते हैं मुझे कि मुझे कुछ भी नहीं सुनना अपनी जुबान बंद रख जो मैं बोलता हूं वो कर अभी जाके गिरिफ्तार कर इनको इनको गिरिफ्तार कीजिए अभी जाके मैं उनसे फिर पोचने जाता हूं कि मैं कैसे गिरिफ्तार करो इनको कल मेरे मैं अपने अपने खिलाप गदमा करा लो गया कैसे किस से किस इसमें को मैं गरिफतार करो, मुझे बस एक बात अपता दी जाए, मैं बार बार एक बात बोलता है, जो आदमी, जो आई उसमें को गरिफतार कर सकता है, वो मेरे से फाइल ले सकता है, मुझे कोई वो नहीं है, फाइल ले लो, लेते क्यों नहीं, मुझे ही क्यों फशार हैं, जवर्दस्ती है मेरे भी तो छोड़ो बते हैं ठीक है इसलिए आज मुझे समय कि मे Obrig income काम काम करता हूँ इनों ने आज मैं रोया हूँ अभी भी में मेरी चलिकरती ओर दी 될 कि शुए यह झाल हुए एक मेरा यह झौoga है रोइटिंग का मुकदमा है इसमें तो डोक्टर ने लिखे सिंपल चोटे है मैं रोइटिंग जो बनता तो कर दिया मैं 307 कैसे लगा हूं आज मैं यह नोकरी छोड़ रहा हूं मैं कंडिशनरी रिजैन दे रहा हूं और मेरा मानसिक संतूलन इतना बिगड चुका है कितना मेरा जो मन है वो जीने का रहा ही नहीं आज मुझे अपनी ओकात आज इस पुलिस डिपार्डमेंट में कॉंस्टेवल है कॉंस्टेवल इनकी ओकात का पता लगा कि इनकी ओकात एक बड़े अफसर के सामने कुछ भी नहीं है आप जुबान नहीं कोल सकते अंदर अगर गलत क्यों वां कि आप अंतर आपको बिलाए मैंने बाहर जाए क्या मैं इंसान नहीं हूं क्या ॆस मैं इस मुझे अपनी परस्तितियां ऐसी तो मेरे अब से जयुल सैंतियो आइस्थ काम के आए मैं में मत एकाइब आ ग्मीप मर्जारों तोब मैं चार तेंसे बहुत अए था उएक का पर मैं बोलता हूं सभी जो भी मेरे पुलीस अफसर है और Constable अफसर तो नहीं है Constable id Constable अफसर नहीं इस मैंकिन जुत्यबस दिया हमें हर कुछ कराते हैं हमारे अफसर हमारे से गलत कराते हैं कि कभी गलत नहीं करना है अब भेख सट में करते हैं इसलिए सभी से मेरी कजारी से है जैसे मैं बोल रहां मैं गلटपने किया है मैं लोग के अंसारी काम करूँगा, मैं नहीं करूँगा, आज मन तो भी करता कि अभी सुसाइड करूँगा, पर नहीं, मुझे अपनी फैमिली से बात करूँगा, फिर उसके बाद मैं, नेक्स्ट बोलुगा, पर मैं बहुत डिप्रेस्ट नहीं, आज कहने के मतलब, इतना जादा तनाव में हूँ, बस बता नहीं सकता हूँ, मैं अतना तना हूँ, मैं मुरे को लग रहा कि मैं अभी मुझे, अभी मेरे ब्रेन है, मैं मर जाओंगा, ठीक है, इसलिए सबसे मेरी गुजारिस है, कि यार, इस भी पुलिस विभाग को ऐसा मत बनाओ, हमारे अपसरों से जो और इस से भी प्राला दिखा रही है, प्लीज, ऐसा मत कीजिए, एक्यूजड की बाते मत सुनो, एक्यूजड कम्प्लेंट कर रहा है, उसको आप बहुत जादा तोज्यो दे रहे है, एक विक्टिम कोप्रेटर नहीं कर रहा है, आप मेरी बात बिलकुल नहीं सुन र झाल कि आप्य